नमस्कार दोस्तों, अर्जुन क्लासेस के यूट्यूब चैनल पर मैं योगेश प्रजापत आप सबका स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि अर्जुन क्लासेस की ओर से mega टेस्टों का आयोजन प्रत्येक सोमवार को किया जाता है। इन टेस्टों की सीरीज में तीन नंबर test का के बी पार्ट का हल लेकर मैं आपके समक्ष उपस्थित हुआ हूं। तो पेपर खोलिए और क्वेश्चन नंबर 61 से जो है शुरू कीजिए। नंबर 61 क्वेश्चन, फिनलैंड की नई प्रधानमंत्री है A Ella Marin, B Sanna Marin, C Theresa May और डी ग्रेटा थनबर्ग। दोस्तों इसका सही जवाब है बी सना मरीन। सना मरीन वर्तमान में फिनलैंड की प्रधानमंत्री है, जो 10 दिसंबर 2019 से फिनलैंड के प्रधानमंत्री के तौर पर कार्यरत है। अगला सवाल, किस भारतीय मूल की लेखिका को ब्रिटेन का प्रसिद्ध बाल साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? A Harsimrat Kaur, B Jaswinder Bilan, C Sarabjit Kaur, D Manpreet Kaur. दोस्तों इसका सही जवाब है बी जसविंदर बिलन। भारतीय मूल की जसविंदर बिलन को ब्रिटेन का प्रसिद्ध कोस्ट चिल्ड्रन अवार्ड 2019 प्रदान किया गया है। इन्होंने अपने पहले उपन्यास Asa and the sprite bird के लिए यह पुरस्कार जीता है। अगले सवाल पर चलते हैं। हाल ही में जानकी देवी बजाज पुरस्कार से किसको सम्मानित किया गया है? A Sakshi Malik, B Ruma Devi, C Anu Rani, D Gauribai. सही जवाब है बी रूमा देवी। बाड़मेर की निवासी रूमा देवी को हाल ही में भारत के राष्ट्रपति द्वारा नारी शक्ति पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। यह पुरस्कार इनको महिलाओं को स्वावलंबी बनाने के क्षेत्र में प्रदान किया गया है। सवाल नंबर 64, किस खिलाड़ी को आईसीसी का best cricketer of the year का अवार्ड दिया गया है? A Virat Kohli, B Pat Cummins, C Rohit Sharma, D Ben Stokes. सही जवाब है डी बेन स्टोक्स। इंग्लैंड के उप कप्तान बेन स्टोक्स 2019 में वर्ल्ड कप जीतने वाली इंग्लैंड क्रिकेट टीम के सदस्य थे और हाल ही में इन्हें यह पुरस्कार दिया गया है। सवाल नंबर 65, 107वें विज्ञान कांग्रेस का अधिवेशन कहां पर हुआ? A Bengaluru, B New Delhi, C Bhopal, D Mumbai. सही जवाब है ए बेंगलुरु। कर्नाटक की राजधानी बेंगलोर अपनी नाइट लाइफ और पार्कों के लिए प्रसिद्ध है। यह भारत की एक उच्च तकनीक औद्योगिक केंद्र भी माना जाता है। अगले सवाल पर चलते हैं। 66, सवाल नंबर 66, आरबीआई द्वारा दृष्टिबाधितों के लिए कौन सा ऐप बनाया गया है? A money app, B Mitra app, C Sangi app या डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ए मनी ऐप। आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास द्वारा इस ऐप को लॉन्च किया गया है। मनी यानी मोबाइल एडेड नॉट आइडेंटिफायर इसका फुल फॉर्म होगा। तो सही जवाब है ए मनी ऐप।
सवाल नंबर 67, इसरो ने दूसरा लॉन्चिंग सेंटर कहां पर बनाया? इसरो का पहला लॉन्चिंग सेंटर श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में स्थित है, वो जानते हैं हम। A Rajahmundry, B Kozhikode, C Belgaum, D Thoothukudi. सही जवाब है डी थूथुकुडी। तमिलनाडु का एक बंदरगाह जिला जो जहां पर हाल ही में इसरो द्वारा दूसरा लॉन्चिंग सेंटर बनाया गया है। सही जवाब होगा डी। सवाल नंबर 68, हाल ही में विंटर यूथ ओलंपिक गेम्स का आयोजन कहां पर हुआ था? A Lausanne Switzerland, B London, C Vienna, D Madrid. सही जवाब है लुसान स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड एक बहुत ही ब्यूटीफुल कंट्री, उसका एक शहर लुसान, यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय भी आयोजित है। सही जवाब होगा ए लुसान में विंटर ओलंपिक गेम्स का आयोजन किया गया था। सवाल नंबर 69, कोनेरू हम्पी का संबंध किस खेल से है? A badminton, B shooting, C hockey, D शतरंज। सही जवाब रहेगा डी शतरंज। कोनेरू हम्पी भारत की ऐसी पहली महिला है जो वर्ल्ड शतरंज चैंपियनशिप बनी है, जिन्होंने वर्ल्ड शतरंज चैंपियनशिप को जीता है हाल ही में, और चीन की ली टीनजी को हराकर इन्होंने ये खिताब जीता। सवाल नंबर 70, अटल भूजल योजना कितने राज्यों में शुरू की गई है? ए 5, बी 6, सी 7, डी 8। सही जवाब है सी 7। इस योजना का उद्देश्य जल प्रबंधन में सुधार करने के लिए यह योजना सात जिल सात राज्यों में चलाई गई है। उन सात राज्यों में एक rajasthan, दूसरा एमपी, तीसरा यूपी, चौथा हरियाणा, पांचवा महाराष्ट्र इत्यादि है। अगला सवाल 71, किसी एथलीट खिलाड़ी को सबसे जल्दी ऊर्जा किससे प्राप्त होती है? A protein, B vitamin, C carbohydrate, D वसा। वसा से अधिक मात्रा में ऊर्जा प्राप्त होती है, लेकिन अगर जल्दी ऊर्जा की बात करें तो उसके लिए ऑप्शन रहेगा सी कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट भोजन का एक प्रमुख अवयव, कार्बन और हाइड्रोजन से बने यौगिक, और आमतौर पर दो अनुपात एक का जो है इसमें रेशियो रहता है। ज़्यादातर जो है शुगर, स्टार्च वगैरह, आलू, चावल, इनसे प्राप्त होता है। सवाल नंबर 72, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में लखनऊ में नेतृत्व किसने किया था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम। वी डी सावरकर की पुस्तक the first war of Indian independence में इसे भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा गया है। अलग-अलग जगह पर अलग-अलग नेतृत्वकर्ता थे। बात लखनऊ की करें तो इसमें ऑप्शन दिया हुआ है ए बहादुर शाह जफर, नहीं वो दिल्ली में थे, बी बेगम हजरत महल, सी लियाकत अली, लियाकत अली इलाहाबाद में थे, डी खान बहादुर खान वो बरेली में थे। तो बी ऑप्शन सही रहेगा बेगम हजरत महल। बेगम हजरत महल ने लखनऊ में जो है इस क्रांति का नेतृत्व किया था। अवध की रानी थी और अवध के नवाब वाजिद अली शाह की बेगम जो अपने पुत्र बिरजिस कादिर को लेकर जो है इन्होंने विद्रोह में भाग लिया था। क्रांति के पश्चात नेपाल चली गई और अठारह सौ उन्यासी में 79 में गुमनामी में ही नेपाल में इनकी डेथ हो गई।
अगले सवाल पर चलते हैं, किस रक्त समूह के व्यक्तियों को यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है? O, A O, B B, C A और D A B. A O, B B, C A और डी ए बी। किसी भी तरह का ए और बी तरह का एंटीजन नहीं होने के कारण यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है ओ ब्लड ग्रुप को। तो इसमें जो है सही आंसर रहेगा ए। अगला सवाल, मौसम में अधिकतर उतार चढ़ाव कहाँ होता है? ए निम्न अक्षांशों पर, बी उच्च अक्षांशों पर, सी मध्य अक्षांशों पर, डी उपोष्ण अक्षांशों पर। सही जवाब है सी मध्य अक्षांशों पर। आमतौर पर 23 से लेकर साढ़े तेईस से लेकर साढ़े छियासठ के बीच में जो मध्यवर्ती अक्षांश है, यहाँ पर मौसम जो है परिवर्तन की घटनाएं, मौसम परिवर्तन की घटनाएं जल्दी होती है, उतार चढ़ाव ज्यादा होता है यहाँ पर। सवाल नंबर 65, प्रेशर कुकर में खाना जल्दी क्यों पकता है? ए पानी का कम तापमान पर उबलता है, बी भाप खाना जल्दी पकाती है, सी भाप व्यर्थ नहीं जाती है, डी ढका हुआ प्रेशर क्वथनांक बढ़ा देता है। दाब बढ़ने पर क्वथनांक बढ़ जाता है और क्वथनांक बढ़ने से ज्यादा हीट प्राप्त होती है और उस, उस हीट से खाना जल्दी पक जाता है। तो इसमें सही जवाब रहेगा डी, ढका हुआ प्रेशर या दाब क्वथनांक को बढ़ा देता है, जिससे प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है और पहाड़ी भागों पर खाना देर से पकता है। इसका मेन कारण यही है। पक्षियों के अध्ययन के विज्ञान को क्या कहते हैं? A mariculture, B ethnology, C anthropology और डी ऑर्निथोलॉजी। सही जवाब लेगा डी ऑर्निथोलॉजी। प्राणी विज्ञान की वह शाखा जो पक्षियों के अध्ययन से संबंधित है उसे ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। डॉक्टर सलीम अली भारत में पक्षी विज्ञान के क्षेत्र में एक जाना पहचाना नाम है। सवाल नंबर 77, मुस्लिम लीग ने प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस कब मनाया? ए 16 अगस्त 1940, बी 16 अगस्त 1942, सी 16 अगस्त 1946, डी 16 अगस्त 1944। कैबिनेट मिशन द्वारा पाकिस्तान की मांग को अस्वीकृत कर दिए जाने के पश्चात मुस्लिम लीग द्वारा 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस मनाया गया था, डायरेक्ट एक्शन डे जिसको कहते हैं। इस दिवस का उद्देश्य यह था कि हिंदू और मुस्लिम दो अलग विचारधाराएं, दो अलग राष्ट्र हैं, किसी भी तरह से वो साथ नहीं रह सकते। इस कारण से उन दोनों राष्ट्रों का जो है विभाजन हो जाना चाहिए, दो राष्ट्र नए बन जाना चाहिए, भारत का विभाजन हो जाना चाहिए। तो सी ऑप्शन राइट रहेगा, 16 अगस्त 1946। विश्व विरासत दिवस कब मनाया जाता है? सवाल नंबर 78, विश्व विरासत दिवस कब मनाया जाता है? ए 16 अप्रैल, बी 18 अप्रैल, सी 20 अप्रैल, डी 22 अप्रैल। तो सही जवाब है बी 18 अप्रैल। 18 अप्रैल 1942 को ट्यूनीशिया में पहला विश्व विरासत दिवस मनाया गया था और ये दिवस International Council of Monuments and Sites के द्वारा मनाया गया था। अगले साल यानी 1983 में जो है संयुक्त राष्ट्र संघ की संस्था यूनेस्को द्वारा इसे मान्यता दी गई थी। तो आंसर बी राइट रहेगा, 18 अप्रैल 1982।
निम्नलिखित में से हीरा किसका अपर रूप है? ए कार्बन, बी सोना, सी चांदी, डी तांबा। आसान सा सवाल, कार्बन के चार अपरूप होते हैं और उन अपरूप में एक अपरूप हीरा भी होता है, तो इसमें ए ऑप्शन राइट रहेगा कार्बन। भारत में रक्षा सेवाओं का सर्वोच्च सेनापति होता है। ए रक्षा मंत्री, बी प्रधानमंत्री, सी राष्ट्रपति, डी थल सेना अध्यक्ष। सही जवाब रहेगा सी राष्ट्रपति। भारत का भारतीय संविधान में कार्यपालिका प्रमुख संवैधानिक अध्यक्ष, कार्यपालिका का संवैधानिक प्रमुख राष्ट्रपति, भारत का प्रथम नागरिक राष्ट्रपति और तीनों सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर वो भी राष्ट्रपति। तो इसमें सही जवाब रहेगा राष्ट्रपति। सार्क का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ए काठमांडू में, बी नई दिल्ली में, सी माले में और डी ढाका में। SAARC South Asian Association for Regional Cooperation, दक्षिण एशियाई देशों का एक क्षेत्रीय सहयोग संगठन है जिसका मुख्यालय नेपाल की राजधानी काठमांडू में स्थित है। आठ एशिया के आठ देश जो हैं इसके सदस्य हैं, भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, श्रीलंका, नेपाल और अफगानिस्तान। सबसे नवीनतम सदस्य जो है वो अफगानिस्तान है। हंटर आयोग ने निम्नलिखित में से किस घटना की जांच की? ए काकोरी ट्रेन डकैती कांड, बी बंगाल विभाजन, सी जलियांवाला बाग हत्याकांड, डी चौरा चौरी कांड। 13 अप्रैल 1919 को पंजाब के अमृतसर जिले के जलियांवाला बाग मैदान पर भारतीयों की एक आम सभा पर जनरल डायर के आदेश पर गोलियां चलाई गई और इस गोलीकांड में सैकड़ों लोग मारे गए। इस गोलीकांड की सर्वत्र निंदा की गई और इस गोलीकांड की निंदा करने के पश्चात जब ब्रिटिश सरकार पर दबाव बढ़ा तो भारत सचिव मोंटेग्यू ने हंटर की अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई और इस इस हत्याकांड की जांच की। तो इसमें जवाब सी राइट रहेगा, हंटर कमेटी। फिर कांग्रेस ने भी मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में एक समिति बनाई थी इस हत्याकांड की जांच हेतु। ऑप्शन सी राइट है। सवाल नंबर 83, किस समाज सुधारक ने वेदों की ओर लौटो का नारा दिया? A Raja Ram Mohan Roy, B Ishwarchandra Vidyasagar, C Swami Dayanand Saraswati, D Swami Vivekananda. वेदों की ओर लौटो यह नारा दिया गया था स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा, जिन्होंने 1875 में बंबई में आर्य समाज की स्थापना की। राजस्थान में भी आर्य समाज की काफी शाखाएं खोली गई थी और राजस्थान के जन जागरण में आर्य समाज का अपने आप में एक विशेष योगदान है। तो वेदों की ओर लौटो स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा दिया गया था। जोधपुर में आने पर एक मुस्लिम कन्या द्वारा जो महाराजा जसवंत सिंह सेकंड की पासवान थी, उन, नन्ही जान, उनके द्वारा स्वामी दयानंद सरस्वती को दूध में कांच पिसवा का पिलवा दिया गया, जिस कारण से स्वामी जी की 30 अक्टूबर अठारह को अजमेर में मृत्यु हो गई थी। स्वामी जी ने स्वदेश, स्वराज, स्वधर्म और स्वभाषा ये चार अवधारणाएं दी थी। तो सी ऑप्शन राइट है, स्वामी दयानंद सरस्वती। फोटोग्राफी में कौन सा उपयोगी तत्व होता है? A silver bromide, B silver nitrate, C sulphuric acid, D citric acid. सही जवाब है A silver bromide. Silver bromide प्रकाश के प्रति अति संवेदनशील होता है, सेंसिटिव होता है, इस कारण से जो है इसमें ए ऑप्शन राइट है, सिल्वर ब्रोमाइड, जो फोटोग्राफी में प्रयोग किया जाता है। भारत के दक्षिणतम बिंदु को क्या कहते हैं? Indira point, B Indira col, C Rajiv point, D Rajiv col. सही जवाब है इंदिरा पॉइंट। निकोबार द्वीप समूह में निकोबार जिले में स्थित इंदिरा पॉइंट भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु माना जाता है, जो अंडमान और निकोबार क्षेत्र में स्थित है। सही जवाब रहेगा ए इंदिरा पॉइंट। सवाल नंबर 86, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत एक थानेदार पर यह संवैधानिक दायित्व है कि वह गिरफ्तार व्यक्ति को 24 घंटे के भीतर मजिस्ट्रेट के समक्ष प्रस्तुत करेगा? ए अनुच्छेद 22, बी अनुच्छेद 24, सी अनुच्छेद 26, डी अनुच्छेद 28। सही जवाब रहेगा अनुच्छेद 22। अनुच्छेद 22 कुछ मामलों में गिरफ्तारी और हिरासत के खिलाफ संरक्षण के संबंध में बनाया गया है। ये मूल अधिकारों के अंतर्गत आता है। तो ये एक थानेदार पर यह संवैधानिक दायित्व है कि वह गिरफ्तार व्यक्ति को 24 घंटों के भीतर आने जाने का समय छोड़कर मजिस्ट्रेट के समक्ष प्रस्तुत करेगा। ये मूल अधिकारों के अंतर्गत है। 87, क्वेश्चन नंबर 87,  rajasthan सरकार द्वारा प्रतियोगी, प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी हेतु निःशुल्क मोबाइल एप्लीकेशन सेवा प्रारंभ की गई है। A Dishari, B Evernote, C Instapaper, D Reader. दोस्तों सही जवाब रहेगा बी दिशारी, जो राजस्थान सरकार द्वारा कॉलेज शिक्षा विभाग की एक पहल है, जिसके द्वारा छात्रों का सेक्स, छात्रों को शैक्षणिक सामग्री और अपडेट प्रदान करना है। सवाल नंबर 88, जनगणना 2011 के अनुसार विश्व की जनसंख्या का कितना प्रतिशत भारत में निवास करता है? ए 15 प्रतिशत, बी 17.5 प्रतिशत, सी 18.5 प्रतिशत, डी 19 प्रतिशत। 2011 की जनगणना के अनुसार विश्व का की जनसंख्या का साढ़े सत्रह परसेंट यानी सत्रह पॉइंट पांच प्रतिशत जो है वो भारत में निवास करता है। इस दृष्टि से भारत विश्व का दूसरा सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश है। एक अनुमान के अनुसार 2024 तक भारत विश्व की सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश होगा। सवाल नंबर 89 राजस्थान पुलिस की प्रथम ट्रांस ट्रांसजेंडर constable है। A Nirmala Kumari, B Ganga Kumari, C Aparna Kumari, D Sarla Kumari. सही जवाब है बी गंगा कुमारी। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन दुनिया के सबसे बड़े नेत्र विशेषज्ञ संघ अमेरिकन एकेडमी द्वारा, अमेरिकन एकेडमी ऑफ ऑप्थेल्मोलॉजी द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट पाने वाले भारतीय बन गए? A Santosh ji Honavar, B Anita Sethi, C Vivek Garg, D Suraj Munjal. सही जवाब है ए संतोष गजानन होनावर, जो एक भारतीय नेत्र रोग विशेषज्ञ और हैदराबाद में ऑकुलर ऑन्कोलॉजी और ऑकुलोप्लास्टी डायरेक्ट डिपार्टमेंट के डायरेक्टर हैं। तो ऑप्शन ए राइट है। टिड्डी आक्रमण किस राज्य के खेतों के लिए सर्वाधिक खतरा बन गए? A Rajasthan, B Bihar, C Odisha, D Andhra Pradesh. अभी समाचार पत्रों में चर्चित है टिड्डी हमले के लिए राजस्थान के सीमावर्ती जिलों में टिड्डी दलों ने जो है काफी कहर बरपाया है। इस सवाल का जवाब है ए राजस्थान। राजस्थान के जोधपुर संभाग, जोधपुर, जैसलमेर, बाड़मेर, पाली, जालोर, पाकिस्तान से सटे हुए जो जिले हैं, इन जिलों में जो है टिड्डियों ने जमकर कहर बरपाया है। सवाल नंबर 92, निम्नलिखित में से कौन लद्दाख के केंद्र शासित प्रदेश के उपराज्यपाल है? ऑप्शन है A D K Joshi, B C G Murmu, C R K Mathur, D Dineshwar Sharma. दोस्तों सही जवाब है C R K Mathur. R K Mathur 1977 batch के त्रिपुरा कैडर के एक आईएएस ऑफिसर हैं, जिन्हें हाल ही में लद्दाख के केंद्र शासित प्रदेश का उप राज्यपाल यानी लेफ्टिनेंट गवर्नर नियुक्त किया गया है। श्री माथुर नवंबर 2018 में भारत के मुख्य सूचना आयुक्त पद से सेवानिवृत्त हुए। 93 क्वेश्चन, कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई? ए सत्रह सौ बहत्तर, बी सत्रह सौ तिहत्तर, सी सत्रह सौ चौहत्तर, डी सत्रह सौ पिचहत्तर। सत्रह सौ तिहत्तर में रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान था, जो सत्रह सौ चौहत्तर में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय स्थापित हुआ था। ईस्ट इंडिया कंपनी के आंतरिक मामलों पर ब्रिटिश संसद का प्रथम हस्तक्षेप इस रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से दिया गया था, जिसमें बंगाल के गवर्नर को गवर्नर जनरल बना दिया गया और वॉरेन हेस्टिंग बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल बना था। इसी अधिवेशन, इसी एक्ट में एक कोर्ट स्थापित करने का भी प्रावधान था, जिसके तहत चौथ सन सत्रह सौ चौहत्तर में कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई। एलिजा इम्पे इस कोर्ट के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे। चैम्बरलेन, लेमेस्टर और हाइड तीन अन्य न्यायाधीश थे। ऑप्शन सी राइट है, सत्रह सौ चौहत्तर।
Question number 94, dream of a billion India in the Olympic Games के लेखक कौन है? मैं एक बार फिर दोहराता हूं, सवाल number 94, dream of a billion India in the Olympic Games के लेखक कौन है? A Ram Singh, B Nalin Mehta, C Chetan Bhagat, D Baaghi Anvayal. सही जवाब है Nalin Mehta, option B Nalin Mehta सही जवाब है। Nalin Mehta Times of India के कार्यकारी संपादक और भारत के एक प्रसिद्ध पत्रकार व लेखक हैं। क्वेश्चन नंबर 95, निम्नलिखित में से किसने अंग्रेजी भाषा में साहित्य अकेडमी 2019 का पुरस्कार जीता है? A Vikram Sethi, B Arundhati Roy, C Shashi Tharoor, D Kiran Desai. सही जवाब है शशि थरूर। शशि थरूर एक भारतीय राजनीतिज्ञ, अंतर्राष्ट्रीय राजनयिक और एक लेखक है। वे सूचना प्रौद्योगिकी व अखिल भारतीय व्यावसायिक कांग्रेस में संसदीय स्थायी समिति के अध्यक्ष के तौर पर भी कार्य कर चुके हैं। तो ये mega test 3 के बी पार्ट का हल था जो मैं आपके समक्ष लेकर उपस्थित हुआ हूं। आने वाले दिनों में हम ऑनलाइन निःशुल्क कक्षाएं भी उपलब्ध करवाएंगे। सो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। अब मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। जय हिंद।